डूंगरपुर जिले से सीमलवाड़ा से मांडली जाने वाली सड़क पिछले काफी समय से विवाद का विषय बनी हुई है। इस सड़क के नवीनीकरण कार्य को लेकर लोक निर्माण विभाग द्वारा जारी राशि और टेंडर राशि में बड़ा अंतर होने की वजह से सड़क कई बार महज विवादों में ही फंस कर रह गई, जिसके चलते जब भी सड़क का निर्माण कार्य शुरू हुआ तो फिर से बंद हो गया। ऐसे में विभाग द्वारा ठेकेदार को नोटिस जारी किए जाने पर निर्माण कार्य में गुणवत्ता को दरकिनार करते हुए ठेकेदार द्वारा निर्माण कार्य फिर से शुरू किया गया। दरअसल व्यापारिक दृष्टिकोण से महत्व रखने वाली ये सड़क गुजरात के कई व्यापारिक शहरों से जुड़ती है, जिसको लेकर इस सड़क पर भारी मात्रा में वाहनों का आवागमन रहता है। ऐसे में ये सड़क पिछले कई सालों से खस्ताहाल एवं जर्जर अवस्था में होने से वाहनों को सड़क से गुजरने में काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। वहीं नवीनीकरण कार्य में गुणवत्ता का ख्याल नहीं रखा जा रहा है। इसी बात से आक्रोशित जनप्रतिनिधियों द्वारा आधा दर्जन से अधिक ग्रामीणों की मांग पर सरकार तक इस सड़क को लेकर हो रही वेदना को पहुंचाया गया। सीमलवाड़ा सरपंच संघ के अध्यक्ष बाबूलाल डामोर ने कहा कि सड़क की दुर्दशा के बारे में काफी बार अधिकारियों को अवगत करवाया गया, लेकिन कोई उचित कार्रवाई नहीं की गई।
मांडली सड़क इतनी दुर्दशा खराब है, टेंडर अवधि पूर्ण होने के बावजूद भी काम पूरा नहीं हुआ है। यदि बारिश आ गई तो हमारे यहाँ के सीमा, राजस्थान गुजरात की सीमा पर जो भी वाहन जा रहे हैं उनको काफ़ी परेशानी हो रही है। सीमड़ा से मांडली की दूरी 12 किलोमीटर में दो घंटे लग जाते हैं। काफ़ी बार हमने अधिकारियों को भी अवगत कराया और वहाँ की दुर्दशा, बाइक मोटरसाइकिल वाला तो वहाँ निकल ही नहीं सकता, ये स्थिति चल रही है। जल्द से जल्द पूर्ण कराने के लिए सरपंच संघ अध्यक्ष बाबूलाल डामोर सरकार से अपील करता अधिकारियों द्वारा कि इस कार्य को गुणवत्तापूर्वक और जल्दी कराया जाए।
सीकर शहर में एक दिल दहला देने वाला हादसा पेश आया है, जिसमें एक तेज रफ्तार कार की चपेट में आने से बाइक सवार एक शख्स की दर्दनाक मौत हो गई। हादसा शहर के सालासर रोड पर हुआ, जहां एक तेज रफ्तार कार की टक्कर से चौवन वर्षीय ओम प्रकाश सैनी की मौत हो गई। मृतक वार्ड 26 में नारायण नगर का रहने वाला था, जो तेज रफ्तार कार की टक्कर के बाद बाइक सहित कार के नीचे ही फंस गया और काफी दूर तक कार के साथ ही घिसटते हुए चला गया। बाद में नजदीकी लोगों ने बड़ी मुश्किल से उसे बाइक सहित कार के नीचे से निकाला और अस्पताल पहुंचाया, जहां उपचार के दौरान उसकी मौत हो गई। घटना के सीसीटीवी फुटेज सामने आए हैं, जिसमें घायल बाइक सवार को कार से निकालते हुए लोग दिखाई दे रहे हैं। इसके बाद पुलिस ने मामले की जांच शुरू कर दी है।
डूंगरपुर जिले के सागवाड़ा थाना सर्किल के हड़मतिया गांव के घोटाद फला में 21 अप्रैल को मोहन खांट की बेटी की शादी थी। बारात रवाना होने के बाद कई लोगों ने मिलकर एक साथ अचानक मोहन खांट के घर पर हमला बोल दिया। हमलावरों ने रविया खांट से बुरी तरह से मारपीट कर उसे अधमरा कर दिया था, जिसके बाद गंभीर रूप से घायल हुए रविया खांट की उदयपुर हॉस्पिटल में इलाज के दौरान दूसरे दिन मौत हो गई। हमलावरों को इस बात को लेकर शक था कि उनके परिवार के शंकर पुत्र बदिया मुनिया के बेटे सुनील की डेढ़ साल पहले हत्या कर दी गई थी। उस समय पीड़ित की रिपोर्ट और हालात को ध्यान में रखते हुए पुलिस ने हत्या का केस दर्ज करते हुए जांच शुरू कर दी थी। उक्त मामले का पर्दाफाश करते हुए बुजुर्ग की हत्या के सात आरोपियों को सागवाड़ा पुलिस ने गिरफ्तार करने में कामयाबी हासिल की है। इस मामले में जानकारी जुटाने के लिए पुलिस गिरफ्तार किए गए आरोपियों से पूछताछ में जुटी है। फरार चल रहे अपराधियों की धरपकड़ के लिए डूंगरपुर जिले में इन दिनों जिला पुलिस अधीक्षक सुधीर जोशी के निर्देशन में जिले के थाना अधिकारियों द्वारा विशेष धरपकड़ अभियान चलाया जा रहा है। इस अभियान के तहत कुआं थाना अधिकारी रिजवान खान ने थाना सर्किल के चिखली और माली में घेरा डालकर फरार अभियुक्त कावा पिता भूरी पारगी मीणा को धर दबोचा है। रिजवान खान ने बताया कि आरोपी अवैध देशी शराब के निर्माण और बेचान का कार्य करता था। दो अप्रैल को उसके खिलाफ की गई कार्रवाई के दौरान वे मौके से फरार हो गया था। इस दौरान पुलिस ने मौके से 35 लीटर महुआ शराब जब्त की थी और शराब बनाने के सामान समेत करीब 800 लीटर महुआ वाश को नष्ट किया था।